हेलो फ्रेंड तो कैसे हैं आप लोग? तो आज हम पढ़ने वाले क्लास टेंथ में इकोनॉमिक्स चैप्टर नंबर हमारा सेवन होगा। चैप्टर का नाम है उपभोक्ता और जागरण। मतलब उपभोक्ता का मतलब पहले ये समझ लीजिए उपभोक्ता किसे कहते हैं। तो जैसे मान लीजिए कि आप दुकान पे जाते हैं और कुछ आप दुकानदार से खरीदते हैं तो आप खरीदते हैं तो आप ही उपभोक्ता कहलाते हैं, ठीक है? और उपभोक्ता जो है और दुकानदार एक दूसरे पर डिपेंड होता है। मतलब ना हमारी काम उनसे चल सकती है और ना ही उनकी काम हमसे चल सकती है। मतलब दोनों आदमी एक दूसरे पर डिपेंड रहते हैं। मतलब हम अगर पार्ले जी बिस्कुट चाहिए तो हमें दुकान पे जाना ही पड़ेगा, ना कि हम लोग खुद से बना सकते हैं। और फिर उन्हें मतलब खरीदेंगे तो फिर उनका भी मुनाफा होगा। तो इस तरह से उपभोक्ता और दुकानदार दोनों एक दूसरे से रिलेटेड होते हैं। और उपभोक्ता को है क्या कि दुकानदार को हमेशा आपका इम्प्रेसिंग वर्डों से बोलना चाहिए ताकि दुकानदारी बनी रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना एमसीक्यू।
और उधर साइड ये ऊपर ये हो गया ना इसका नॉर्थ ईस्ट कौन सा होगा ये होगा ये क्या होगा?
तो पहला हमारा है उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब हुई थी? उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब हुआ था? तब याद रखेंगे। चलिए आप लोग अगर पता है तो आप लोग बता। तो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब हुई थी? तो उन्नीस सौ छियानवे में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ छियानवे में। अब है क्या उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? उपभोक्ता अधिकार दिवस जो है कब मनाया जाता है? तो पंद्रह मार्च को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? पंद्रह मार्च को मनाया जाता है, ठीक है। और दोस्तों राष्ट्रीय उपभोक्ता हेल्पलाइन नंबर जो है वो क्या है? तो हेल्पलाइन नंबर जो है अठारह सौ ग्यारह चौदह चार हज़ार। कितना है दोस्तों? अठारह सौ ग्यारह मतलब अठारह सौ डैश ग्यारह ग्यारह डैश चार हज़ार। ये क्या है? उपभोक्ता हेल्पलाइन नंबर है। अगर कोई आप सामान खरीदते हैं और उसमें आपको कोई मतलब दिक्कतें आती है तो वहाँ पर आप इसको खर्च मतलब कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपका मतलब बीस लाख से कम का सामान है तो आप जिला जिला फोरम में अपना जो है जो भी शिकायत है शिकायत दर्ज कर सकते हैं। अगर आपका बीस लाख से ज़्यादा है और बीस लाख से ज़्यादा है, एक करोड़ से कम है, तो आप राज्य में, राज्य फोरम में आप शिकायत करेंगे। अगर आपका जो है एक करोड़ से ज़्यादा है, अगर आपकी वस्तु की कीमत एक करोड़ से ज़्यादा है और उसमें कोई मतलब खामियाँ आपको दिख रही है, तो ये आप शिकायत कहाँ करेंगे? तो राष्ट्र फॉर्म फोरम में करेंगे। कहाँ करेंगे? राष्ट्र फोरम में। मतलब बीस लाख से कम रहेगा तो जिला फोरम में, आप बीस लाख आप याद कर लीजिएगा, बीस लाख से अगर कम रहेगा तो जिला फोरम में, आप बीस लाख से ज़्यादा रहेगा और एक करोड़ से कम तो वो कहाँ करेंगे आप लोग? रा, राज्य फोरम में। और क्या होगा, एक करोड़ से ज़्यादा होगा तो वो कहाँ होगा? राष्ट्रीय फोरम में। और दोस्तों के स्वर्ण भूषण, मतलब मैं कुछ पूरा क्वेश्चन है, आप शॉर्ट में याद रखिए, स्वर्ण यानी कि सोना पर जो है क्या रहता है, तो होल मार्क रहता है। लेकिन पेपर में पूछेगा कि कृषि पर क्या होता है, कृषि उत्पाद जैसे पार्ले जी हो गया, बिस्कुट हो गया, इन सब पर क्या क्या मार्क रहता है, तो एक मार्क रहता है। एक मार्क को देखकर हमें पार्ले जी बिस्कुट या कुछ भी वस्तु को खरीद कर देख लेना चाहिए।
अब दोस्तों क्या है क्या बीस लाख से अधिक और एक करोड़ से कम, मैंने अभी आपको बताया कि बीस लाख से अधिक और एक करोड़ से अगर कम हो तो शिकायत कहाँ दर्ज कर दीजिएगा, तो है दोस्तों जिला फोरम में। कहाँ दोस्तों? बीस लाख से अधिक है दोस्तों तो कहाँ दोस्तों? राज्य आयोग में, सॉरी कि हाँ दोस्तों राज्य आयोग में। अब बीस लाख से ज़्यादा रहेगा, अब बीस लाख रहेगा, बीस लाख से कम रहेगा तो वो कहाँ? जिला फोरम में। दोस्तों उपभोक्ता द्वारा शिकायत करने के लिए आवेदन जो शुल्क है वो कितना लिया जाता है? तो आवेदन शुल्क जो है आपका ना के बराबर लिया जाता है, मतलब कोई नहीं शुल्क ली जाती है। अब दोस्तों आप ये याद रखेंगे उपभोक्ता, तो उपभोक्ता तो मैंने आपको बता दिया कि उपभोक्ता किसे कहा जाता है, कि जो दुकानदार से सामान खरीदता है उसे उपभोक्ता कहते हैं। एक लाइन में याद रखिएगा, जो दुकानदार से सामान खरीदता है उसे क्या कहते हैं? उपभोक्ता कहते हैं। आपको आपको लिखना है तो लिख सकते हैं कि जो दुकानदार से सामान खरीदता है उसे क्या बोलते हैं? उपभोक्ता या ग्राहक कहा जाता है। अब उपभोक्ता जो है, अब वो जो दुकानदार है उपभोक्ता को कैसे मतलब ठगता है, तो वो क्या करता है कि वस्तुओं की प्राइस को ज़्यादा बताकर बेचता है तो ठगता है, मिलावट करके बेचता है तो भी ठगता है। तो आपने क्या बताया, पहला बात बताया प्राइस, प्राइस को अगर बढ़ा दिया तो भी ठगता है, मिलावट करता है तो भी आपको ठगता है, अगर वो आपको मतलब क्या दोस्तों कम वजन करता है, कम वजन देता है तो भी क्या करता है, ठगता है। मतलब इस तरह क्या कहता है उपभोक्ताओं पर शोषण किया जाता है। मतलब पेपर में आता है उपभोक्ताओं पर शोषण कैसे किया जाता है, तो प्राइस को ज़्यादा बताकर बेचा बेचा जाता है तो इस तरह शोषण किया जाता है। दूसरी बात मिलावट कर कर, सरसों का तेल है उसमें मतलब थोड़ा सा अन्य वनस्पति तेल के डाल दिए जाते हैं जिससे झांगे ज़्यादा उत्पन्न होने लगती है, ठीक है। फिर कम वजन वाले वस्तु को देकर, फिर आप मतलब देखेंगे कभी-कभी मतलब ठेले पर जब आप सामान खरीदते हैं तो जब आप कभी सेब खरीदते हैं तो गौर अगर ध्यान से गौर करेंगे तो अगर आप एक के जी सेला सेब जो सेब जो है आप खुद उठाते हैं और आप प्लास्टिक में भरते हैं और जब वो तराजू पर तौलते हैं और उसके जस्ट तराजू के नीचे वो एक के जी सेब दूसरे वो डालकर रखे हुए रहते हैं जिसमें कुछ पक्के होते हैं और कुछ सड़े होते हैं, और जब थोड़ा सा आपकी पलक झलपी जैसे वो मतलब आपका है कि वो जो झोला है बदल देते हैं और वहाँ पर आपको दूसरा जो सेब है मिल जाता है। तो इसलिए जब भी सामान खरीदते हैं तो आप वहाँ पर आप आसानी से ध्यान से रखें। दोस्तों ये बहुत छोटा चैप्टर था, इसमें कुछ नहीं था और बहुत ही आसान था। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। तो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद।